गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। बच्चों, आज मैं आप सबके सामने class tenth Urdu course B का एक सैंपल पेपर लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसको तैयार किया है जनाब सलमान हैदर साहब ने। ठीक है बच्चों, इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से ये पेपर सेट किया है, तो आप सभी ये पेपर सॉल्व करें और इम्तिहानात में अच्छे से अच्छा नंबरात हासिल करें। तो ओके बेटा, चलिए शुरू करते हैं, पेपर मिलकर सॉल्व करते हैं। पहला सवाल है, अल्लाह तबारक अल्लाह ताला की तारीफ़ को किस नाम से जाना जाता है? तो हमद से जाना जाता है। किससे जाना जाता है? हमद से। यानी ऐसी नज़्म जिसमें खुदावंद आलम करीम अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, उनकी मदह की जाए, उनकी सना की जाए, तो क्या होगा बेटा? उस नज़्म को हम क्या कहेंगे? हमद कहेंगे। ओके, आगे चलते हैं बेटा। कुछ देर नहीं, अंधेर नहीं, इंसाल, इंसाफ और अदल परस्ती है, उस हाथ करो, इस हाथ मिले यहाँ सौदा दस्त बस्ती है। ऊपर लिखा गया शेर किसकी नज्म से लिया गया है बेटा? तो ये कौन सी नज्म है? नेकी और बदी से लिया गया है, जिसके शायर कौन है? नज़ीर अकबराबादी हैं। ठीक है, आगे चलते हैं बेटा। पहला सवाल कौन सा, तीसरा सवाल कौन सा है? कौल का पास सबक के मुसन्निफ कौन है? मुंशी प्रेमचंद। कौन है कौल का पास सबक के मुसन्निफ? मुंशी प्रेमचंद। आगे चलते हैं बेटा, चौथे नंबर पे है आलूदगी का मतलब क्या होता है? आलूदगी, आलूदगी मतलब होता है बेटा गंदगी, प्रदूषण, पॉल्यूशन। क्या होगा इसका आंसर? गंदगी। चौथे पांचवें सवाल पे है, हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है, ये शेर किस शायर की गजल का है? तो बेटा ये शेर, ये शेर किसकी गजल का है? मीर तकी मीर साहब की गजल का है। ठीक है, हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है, किसके शा, इसके शायर कौन है? मीर तकी मीर हैं। आगे चलते हैं बेटा, कह रहे हैं ये दुनिया भी अजब सराय फानी देखी, हर चीज यहाँ की आनी जानी देखी। ठीक है, इस शेर में आनी जानी दो लफ्ज एक साथ आए हैं, ये लफ्ज आपस में क्या है? मुतजाद हैं। आनी जानी, आना जाना अपोजिट है ना, विलोम शब्द है ना, ये मुतजाद। मुतजाद किसको बोलते हैं बेटा? अपोजिट वर्ड को, विलोम शब्द को उर्दू में मुतजाद बोलते हैं, आनी जानी। आगे चलते हैं, सातवां नंबर क्या है कि उर्दू का जन्म कहाँ हुआ? तो उर्दू का जन्म कहाँ हुआ आप सबको पढ़ाया जा चुका है, हिंदुस्तान में। ठीक है, आठवां सवाल क्या है बेटा? हिंदुस्तान का दस्तूर, आईन यानी कानून, संविधान किसने बनाया था? तो किसने बनाया था? हम सभी ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर चैप्टर पढ़ा था, तो किसका हो, किसने बनाया था बेटा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। नवा सवाल है, काबे किस मुंह से जाओगे गालिब शर्म तुमको मगर नहीं आती। इस शेर में मिर्जा गालिब की गजल का आखिरी शेर है। ठीक है, और इसमें शायर का नाम भी इस्तेमाल किया गया है, तो इस तरह के शेर को हम क्या कहते हैं? मक्ता कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? मक्ता कहते हैं। क्या कहते हैं? मक्ता। आगे चलते हैं, जिसमें शायर अपना नाम डालता है, तखल्लुस डालता है, उसको क्या बोलते हैं? मक्ता। अब कह रहे हैं डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या होगा? तो इसका क्या होगा? वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब। ओके बेटा, आगे चलते हैं। ग्यारहवां सवाल कौन सा है? आपके निसाब दसवीं जमात में अल्लामा इकबाल की कौन सी नज़म शामिल की गई है? तो आप सभी ने पढ़ा था, पहाड़ और गिलहरी के बीच में जो बहस होती है, मुबाहिसा होता है, वही गज़ल हमने पढ़ी है। और किसने लिखा है? ये अल्लामा इकबाल साहब ने लिखा है। बारहवां सवाल क्या है? जिन लोगों की आंखों की रोशनी चली जाती है वो किस रंग की छड़ी अपने हाथ साथ में रखते हैं? तो सफ़ेद रंग की रखते हैं। हमने चैप्टर में पढ़ा था ना, तो कौन से रंग की होती है बेटा? सफ़ेद रंग की होती है। ए शरीफ इंसानों किस शायर की नज्म है? साहिर लुधियानवी। किसने लिखी है बेटा? ए शरीफ इंसानों साहिर लुधियानवी ने लिखी है नज़म, बहुत प्यारी सी नज़म है। आगे चलते हैं, रजिया सुल्तान किस बादशाह की बेटी थी? तो इस चैप्टर को हमने कई बार रिवाइज कर किया हुआ है, आप सबको पता है, इल्तुतमिश की बेटी थी वो। अंग्रेज किस नवाब से खौफजदा रहते थे? किस नवाब से? तो किससे रहते थे बेटा? वजीर अली से रहते थे। किससे रहते थे? वजीर अली से रहते थे। आगे चलते हैं, सोलहवां सवाल कौन सा है? अवंती कैसा शख्स था? तो अवंती एक खुश मिजाज शख्स था, हाजिर जवाब भी था, खुश मिजाज भी था। आगे चलते हैं, सूरज से गर्मी के अलावा और क्या मिलता है? तो रोशनी मिलती है, जाहिर सी बात है, उजाला मिलता है। अठारह सवाल, अठारहवां सवाल कौन सा है? मालदार जानदार, मालदार जानदार अल्फाज में दार लफ्ज का इस्तेमाल हुआ। ये लफ्ज दार लफ्ज क्या है? क्या है बेटा? लाहका है। ठीक है, किसी भी लफ्ज के आखिर में जो लफ्ज हम जोड़ते हैं वो क्या होता है? लाहका होता है, आखिर में जुड़ता है। आगे चलते हैं, रायगा लफ्ज का मतलब क्या है? बेकार। क्या है बेटा? बेकार। रायगा मतलब फालतू, बेकार, जो खराब हो जाए, रायगा हो जाए। जैसी करनी वैसी भरनी क्या है बेटा? कहावत है। क्या है? कहावत है, जैसी करनी वैसी भरनी। जो पान खिलावे पान मिले, जो रोटी देवे तो क्या मिले? नान मिले। इसमें देखिए ये नान है, नान मिले, नान तंदूरी रोटी को बोलते हैं। आगे चलते हैं बेटा, अफवाज, अफआल, अकवाल किस तरह के अल्फाज हैं? तो बेटा ये जमा है। जैसे फौज का क्या होता है? फौज वाहिद है, ठीक है, और अफवाज क्या है? जमा है। क्या है बेटा? जमा है। अफआल, अकवाल समझ में आ गया ना सब बेटा आपको? ऐसे ही सॉल्व करना है। इसके, इसका क्या होगा? जमा होगा। क्या होगा? जमा।
फौज, अफाल, अकवाल का क्या होगा? जमा। जमा यानी बहुत सा। आगे चलते हैं। राजपूतों के सरदार का नाम क्या था जो जंगल में छुपा हुआ था बेटा? तो रघुपत था। क्या था? रघुपत। चौबीसवां सवाल है मुंदरजेल में से इसमें मुआरिफा इसमें मुआरिफा को बेटा इसमें ख़ास भी बोलते हैं, यानी प्रॉपर नाउन भी बोलते हैं कि पहचान करनी है आपको यहाँ पे। अकबर, बादशाह, बेटा, राजा तो यहाँ पे क्या होगा? बादशाह, बेटा, राजा, ये तो क्या हो गया? कॉमन नाउन हो गया, इसमें आम हो गया, इसमें क्या होगा? ये ख़ास अकबर, क्योंकि ये नाम है, ठीक है? अकबर होगा, इसमें मुआरिफा, इसमें ख़ास प्रॉपर नाउन क्या है यहाँ पे? अकबर है। आगे चलते हैं। मुन पच्चीसवें सवाल पे बेटा मुंदरजेल में से इसमें नकरा, इसमें आम की पहचान करनी है, यानी कॉमन नाउन की आपको पहचान करनी है। हुमायूं नाम है, अकबर नाम है, राणा प्रताप नाम है, तो घोड़ा क्या है बेटा यहाँ पे? इसमें आम है, इसमें नकरा है, कॉमन नाउन है। आगे चलते हैं। छब्बीसवें सवाल पे है बेटा कि हबाब किसे कहते हैं? तो बुलबुले को कहते हैं। हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। हबाब मतलब होता है हबाब बुलबुले को बोलते हैं। आगे चलते हैं, मीर तकी मीर कहाँ पैदा हुए थे बेटा? कहाँ पैदा हुए थे? आगरा में पैदा हुए थे। मिर्जा गालिब भी आगरा में पैदा हुए थे। खुदाए सुखन किसे, किसका लक़ब है? तो खुदाए सुखन बेटा मीर तकी मीर का है। यहाँ पे वो ऑप्शन नहीं है। मीर तकी मीर को बोला गया है। मीर तकी मीर को खुदाए सुखन कहा गया है। क्या कहा गया है? मीर तकी मीर को, मीर तकी मीर को खुदाए सुखन कहा गया है। ये ऑप्शन सही नहीं है बेटा, ठीक है, शायद मिस्टेक हो गई है। मीर तकी मीर है, इसके प्रिंट में हो सकता है दिक्कत हो गई हो। आगे चलते हैं उनतीसवें सवाल पे। डैश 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 पानी कुदरती तौर पर साफ होता है। कौन सा पानी? तालाब का, समुद्र का, नाली का? नहीं, बारिश का पानी कुदरती तौर पर बिल्कुल साफ होता है। आगे चलते हैं बेटा, तीसरा थर्टी नंबर पे कोल और मुंडा कबीले किस मुल्क में पाए जाते हैं? तो ये हिंदुस्तान में पाए जाते हैं, ठीक है। मीर अनीस का पूरा नाम क्या है? मीर अनीस का पूरा नाम क्या है? मीर बबर अली। मीर बबर अली, ओके। मीर अनीस का असल नाम क्या है? मीर बबर अली। सिर्फ चार मिसरों पर, सिर्फ चार मिसरों वाली शायरी सिन्फ को हम क्या कहते हैं? रुबाई। मीर अनीस की रुबाइयात हम लोगों ने पढ़ी है ना, तो रुबाई जिसमें चार मिसरे होते हैं बेटा, उसे क्या बोलते हैं? रुबाई बोलते हैं। ज़र्फ का मानी क्या है? बर्तन। ज़र्फ का मानी क्या होता है बेटा? बर्तन, ठीक है। आगे चलते हैं। रुबाई के कौन कौन से मिसरों को हम काफिया होना जरूरी है? एक, दो और चार। यानी रुबाई का पहला, दूसरा, चौथा मिसरा जो होता है बेटा वो हम काफिया होता है, हम काफिया होना जरूरी है। आगे चलते हैं।
कि मुंदरजा ज़ैल में से मुज़क्कर छांट कर आपको अलग करना है। क्या अलग करना है? मुज़क्कर। तो मुज़क्कर इसमें क्या है बेटा? रास्ता। सीधे अगर इस तरीके का कोई भी मुज़क्कर मुअन्नस बनाने को आता है, बेजानदार चीज़ें जो आती हैं, तो सीधे आप सेंटेंस बना लो बेटा, आप तुरंत उसको पकड़ लोगे। जैसे रास्ता खुला है, रास्ता खुला है तो इट मीन्स ये मुज़क्कर है, ठीक है। पुरलिंग हिंदी में पढ़ा होगा ना आपने, वही चीज़ है। मुज़क्कर क्या है इसमें? रास्ता। आगे मुंदरज़ेल में से मुअन्नस छांट कर लिखना है। तो बेटा यहाँ पे छांट कर आपको लिखना है, क्या छांटना है? मुअन्नस। मुअन्नस क्या होगा यहाँ पे? कौम। क्या होगा बेटा यहाँ पे? कौम। मुअन्नस किसको बोलते हैं? स्त्रीलिंग को बोलते हैं। आगे चलते हैं। समाज में बाइज्जत जिंदगी गुजारने के लिए क्या बेहद ज़रूरी है? आप सबको पता है, तालीम। समाज में अगर आपको इज्जत हासिल करनी है तो हम सबको क्या हासिल करनी चाहिए बेटा? तालीम, एजुकेशन, शिक्षा। आगे चलते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का असल नाम क्या था? तो असल नाम क्या था बेटा? भीमराव सुखपाल था। डॉक्टर भीमराव सुखपाल था। आगे चलते हैं यहाँ पे कि उम्र खिज्र से क्या मुराद है? तो उम्र खिज्र आप सबको पता ही वाला शेर आप सबने पढ़ा था, लंबी उम्र से है, यानी आ, आ, नबी थे ये हज़रत उम्र उम्र खिज्र, हज़रत खिज्र को बहुत लंबी उम्र अल्लाह ताला ने अता करी थी। लेकिन कहते किसी को अगर इस तरीके की भी ओ, ओ, लंबी उम्र अता हो जाए, फिर भी जब वो मरने का वक्त आएगा तो वो यही कहेगा कि अरे अभी तो हम आए थे और अभी हम रुखसत हो लिए। तो इस तरीके का है बेटा, यहाँ पे लंबी उम्र से मुराद है। यहाँ पे यहाँ पे तलमी इस्तेमाल हुआ है, है ना, तलमी। ओके, आगे चलते हैं। कौन सी सनअत इस्तेमाल हुई है? तलमी। लाई हयात आए कज़ा ले चली चले, इस मिसरे में किस तरह के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं बेटा? मुतज़ाद। कौन से? मुतज़ाद। हयात मतलब ज़िंदगी, कज़ा मतलब मौत। तो ये होगा इसका लाई हयात आई कज़ा ले चली चले। हयात का क्या होता है अपोजिट? मुतज़ाद क्या होता है? मौत। कज़ा मतलब मौत, वही होगा इसका क्या होगा? मुतज़ाद। आगे चलते हैं बेटा। कह रहे हैं शेख मोहम्मद इब्राहिम किस शायर का असल नाम था? शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक। बेटा यहाँ पे ज़ौक का शायद मिसप्रिंट हो गया या क्या हो गया, यहाँ पे ज़ौक का है, ये किसका है? आप सब ने पढ़ा है, लाई हयात आई कज़ा ले चली चले, है ना। तो ये कौन है बेटा? शेख मोहम्मद इब्राहिम का असल नाम क्या है? ज़ौक। शेख मोहम्मद इब्राहिम किस शायर का असल नाम है? ज़ौक का नाम है। किसका नाम है? ज़ौक। ये नहीं है बेटा, आप इसका नहीं करेंगे, ठीक है, मिसप्रिंट हो गया है शायद। आगे चलते हैं। होश व हवास किस तरह का अल्फाज है? तो होश व हवास किस तरह का अल्फाज है बेटा? मुतरादिफ है। मुतरादिफ है। कौन सा अल्फाज है बेटा? मुतरादिफ है। ओके, होश व हवास। आगे चलते हैं बेटा। कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, इस शेर में बर और नज़र क्या है?
क्या है बेटा ये? काफिया है। क्या है ये? काफिया है। ये देखिए यहाँ पे बर आया है बीच में और यहाँ पे नज़र आया है, दोनों का राइम सेंटेंस मिल रहा है ना, राइम राइम वर्ड है, समान लय शब्द जिसको आप बोलते हो उर्दू में, हम काफिया हम रदीफ होता है। तो यहाँ पे कौन सा क्या इस्तेमाल हुआ है बेटा? ये क्या है? काफिया है। क्या है? काफिया। आगे चलते हैं, ब्रेल तहरीर किस तरह के लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो बेटा नाबीना लोगों के लिए, जिनको आंखों से दिखाई नहीं देता, समझ रहे हैं ना आप, नाबीना लोग जो होते हैं उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है ये। समझ में आ रही है बात बेटा? आगे चलते हैं। आँखों की रोशनी किस विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन ए की कमी से होती है, आप सबको पता है। अहमद कौमा राशिद कौमा महमूद सब में यकसानियत है, क्योंकि सब में क्या है? क्या है बेटा? इस्म है, नाम है इन सब के। क्या है ये? इस्म है। आगे चलते हैं, ये अलामत किस चीज़ की है जिस पे किसी के नाम पे वो लगा रहता है? ये होता है बेटा तखल्लुस, जैसे भी हमने लिखा गालिब, क्या लिखा? गालिब। गालिब के ऊपर ये लगा है ना, तो ये तखल्लुस इस्तेमाल करता है शायर अपने नाम के आगे। बच्चे की दुआ, बच्चे की दुआ, कौमी तराना, जुगनू कौन, किसके आ, इसके शायर कौन है? तो अल्लामा इकबाल हैं। बच्चे की दुआ, कौमी तराना, जुगनू, किस, इसके शायर कौन है? अल्लामा इकबाल। बातमीज़ और बाकायदा में लफ्ज़ बा किस हैसियत से इस्तेमाल हुआ है? बा, बातमीज़, बाकायदा, तो ये क्या होगा बेटा? साबिका, यानी बा क्या है? साबिका है। क्या है बेटा? साबिका है। आगे चलते हैं, रजिया सुल्तान आला दर्जे की क्या थी? हुक्मरान थी। क्या थी बेटा? हुक्मरान थी। ओके, आगे चलते हैं। कौन सा है? बहुत लंबी वीडियो हो जा रही है बेटा, मैं सोच रही हूँ यहीं पे इसका खात्मा करूँ, सेकंड पार्ट में इसको दिखाऊंगी, ठीक है। ओके बेटा, और इसे आप अच्छे से समझ के पढ़ेंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है, ताकि इम्तिहानात में अच्छे नंबर आप सभी हासिल कर सकें। और बेटा प्लीज़ ये चैनल लाइक सब्सक्राइब शेयर भी कर दीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।